Hello friends, welcome और इस वीडियो में आप एक ऐसा टॉपिक सिखेंगे जिसके लिए students बहुत confused रहते हैं वो है unit change करना तो आपने देखा होगा maths में और science में आपके पास questions आते हैं जैसे 1.5 km है और आपको इसे मेटर में convert करना है तो किस तरह से convert करते हैं या फिर आपके पास 400 cm इसको आपको मेटर में convert करना है तो हम और इसके बाद weight भी है मतलब mass की में बात करूँ जैसे kilogram को जैसे मेरे पास 0.26 kilogram इसको बदलना है gram में तो कैसे करें या 400 miligram है इसको gram में convert करना है या फिर time में होता है जैसे 1.5 minute है तो इसको convert करना है second में तो ये सब आपने देखा होगा maths में, science में बहुत बार ये use होता है कि हम unit change करते हैं science में क्या होता है कि science या maths में जब हम सब को same unit में रखे solve करना होता है तो उस समय में change करना पड़ता है और students बहुत जाले गल्दी करते हैं पहली बात तो यह है कि उन्हें यह नहीं पता होता है कि कितने का multiply करें कितने का divide करें दूसरी बात यह है कि उन्हें यही पता नहीं होता है कि multiply करना है डिवाइड करना है कभी कभार multiply कर देते हैं कभी कभार divide कर देते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ये सारी confusion दुर हो जाएगी मैं आपको detail में सारा बताऊंगा even जो main main है जैसे mealy, centi और इसके बाद जो kilo meter और ये सब होता है लेकिन मैं आपको ये भी बताऊंगा आपने सुना होगा decimeter होता है, decimeter होता है तो ये पूरा वीडियो आप देखना और ये सारा का सारा unit का system आपको अच्छे समझ आ जाएगा so let's start देखे, सबसे पहले बात मैं आपको ये बता दूँ कि तीन main चीजों की unit के हम बात करेंगे, एक तो लंबाई है length लंबाई, ठीक है, फिर इसके बाद mass, यानि द्रव्यमान, यानि जो kilogram में हम नापते हैं ये mass की unit है, और उसके बाद time तो यानि ये जैसे minute, second, hour, ये सब तो सबसे main बात ये है जो मैं आपको शुरू में भी कहा कि दो problems होती है सबसे पहले, कितने का multiply करना है ठीक है न? कितने का multiply या divide करना है और दूसरा ये है कि हमें करना क्या है हमें multiply करना है या divide करना है तो सबसे पहले, तो मैं ये बता दूँ कि आपको multiply करना है या divide करना है सबसे पहले तो मैं आपको ये rule number two बता रहा हूँ देखो अगर हमारे पास है, मानलो कि 1.5 km और हमने इसको बदलना है मीटर में तो इसमें हमें अब चलो मैं आपको यह बता देता हूँ कि 1000 का इसमें करना है अब multiply करना है या divide करना है यह मैं आपको अब समझाता हूँ क्योंकि पहले मैं यह वाले confusion दूर करता हूँ जिसमें बच्चे गलती से कभी multiply की जगा divide कर देता है तो देखो यहाँ पे हमारे पास दो चीजे होती है जब भी कोई value हमारे पास होती है उसकी दो चीजे होती है यह जो पहला हिस्सा है इसको बोलते है numerical value जो इसका अगर हम हिंदी की बात करें तो यह होता है आंकिक मान यानि जो यह number है और दूसरा होता है इसकी unit यानि हिंदी वारे बच्चे हैं तो यह मात रख होता है तो इन्वे से देखो इनका multiply एक जैसर रहता है तो अगर यह बढ़ेगा तो यह कम होगा और यह कम होगा तो यह बढ़ेगा आप यह रूर हमेशे याद रखना अगर यह बढ़ेगा तो यह कम होगा और यह कम होगा तो यह बढ़ेगा अब इसके बढ़ने का मतलब क्या है देखो आप इतना तो जानते होंगे कि किलो मीटर और मीटर में कौन बड़ा है इतना तो आप जानते हो तो किलो मीटर जो होता है वो बड़ा होता है मीटर छोटा होता है इतना तो आप जानते होंगे यानि जो यूनिट है वो कम हो रही है यूनिट कम हो रही है न तो जब यूनिट कम हो रही है तो इसको बढ़ 1000 का ही क्यों किया है वो rule number 1 है लेकिन पहले तो ये समझ लो कि multiply करना है या divide करना है और इसका answer आ जाएगा 1500 meter अगर हमारे पास से 400 centimeter और इसको convert करना है meter में तो देखो centimeter बड़ा होता है कि meter बड़ा होता है तो अब आप आरम से कह सकते हैं कि सर बड़ा तो meter होता है ये तो centimeter छोटा होता है अब हमने unit का क्या किया unit हमने बड़ी की या कम की तो देखो unit जो है हमने बढ़ा दियो centimeter थी बड़ी तो unit जो है हमने बड़ी कर दी तो अगर हम इसे बढ़ा करेंगे तो ये कम करना पड़ेगा या निभाइड करना पड़ेगा तो यह आ जाएगा 400 अपन 100 अभी 100 क्यों है यह मैं समझाओंगा बट यहां पर यह समझो कि डिवाइड होगा और यह आंसर आ जागा 4 तो इतना आप समझ गए कि हमें किस case में multiply करना होता है किस case में divide करना होता है एक में last आपको बता देता हूँ जैसे हमारे पास है 10 minute और इसको convert करना है hours में घंटे में ठीक है न तो बता minute बड़ा होता है कि घंटा बड़ा होता है hour तो आप को होगे कि sir, hours भड़े होते हैं, minute छोटा होते हैं, यानि, unit के साथ मैंने क्या किया, unit मैंने कम कर दी है, sorry, unit की value बढ़ा दी है, minute छोटा होता है, hour भड़ा होता है ये divide होगा और अगर यहीं पे ही अगर हमें 10 minute को convert करना है second में तो देखो ये जो minute है और ये second है कौन बड़ा है तो आप कहोगे कि sir minute बड़ा है second छोटा है unit छोटी हो रही है तो अगर unit छोटी होगी तो ये number को बड़ा होना पड़ेगा ठीक है और number बड़ा होने के लिए आपको इसको 60 से multiply करना है क्योंकि एक minute में 60 second होते है तो ये answer आजाएगा 600 second अब आपको समझ आ गया है इतना तो अब आपको समझ आ गया होगा कि हमें किस case में multiply करना है किस case में divide करना है अब मैं आपको समझाओंगा और ये अब ज़्यादा important है I mean to say काफी detail में है ये कि कितने का multiply करें यहाँ पर क्यों hundred है यहाँ पर क्यों thousand डिया तो इसे अब देखो आप तो देखो जो unit हमारे पास length की होती है लंबाई की unit होती है यह mass की unit होती है उसमें हमारे पास सेम चीजें आती हैं लगवक्त यानि अगर लंबाई में है किलो मीटर तो mass में होगा kilogram अगर यहाँ पर है मीटर तो यहाँ पर होगा gram अगर यहाँ पर है मिली मीटर तो यहाँ पर आएगा मिली ग्राम तो basically अगर आप एक सीख जाएंगे तो आपको दूसरा अपने अपी समझ आ जाएगा N की जग़े पर G लगा देना दूसरा अपने अपी समझ आ जाएगा ठीक है तो फिला आप फोकस करते हैं लेंग्ध पर ओके चलिए अब मैं आपको एक और बताने जा रहा हूँ बच्पन में आपने दिखा होगा लेकिन मैं यहाँ पर आपको सिखाऊंगा उसके यूस कैसे करना है देखो किलो किलो मीटर मैं मीटर लगा रहा हूँ ग्राम की केस में यहाँ पर ग्राम लग जाएगा किलो ग्राम इससे कम होता है हेक्टो hectometer या hectogram फिर होता है decometer then meter then decimeter then we have centimeter then we have millimeter ठीक है तो ये है इसका अब इन में क्या है कि जैसे जैसे आप उपर बढ़ते हैं वैसे वैसे वो दस गुना जादा बढ़ता जाता है यानि अगर कोई length अगर मैं बात करूँ कि एक kilometer की length है और एक hectometer की length है तो kilometer की लंबाई इससे दस गुना जादा होगी यानि ये जो लंबाई हो दस गुना जादा बढ़ते हैं अगर आप 10 mili को इकठा करोगे तो centi हो जाएगा 10 centi को इकठा करोगे 10 dec को इकठा करोगे 10 meter सी ये बनेगा तो ये 10 10 times उपर बढ़ रहा है ठीक है अब देखो यहां से आपके पास कोई भी आ सकता है तो अगर आपके पास है कि अच्छा इसमें जादा important एक kilo वाला है एक ये meter है और ये एक mili है और कभी कभी centimeter भी होता है ये चार जादा ये आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे पर चलो कोई नी study सबकी कर लेते हैं देखो अगर मैं बात करो one kilometer की अब एक kilometer में अगर मैं कहोँ कितने meter होते हैं तो उसके लिए आपको देखो अब यहाँ पर हम जा रहे हैं अब मैंने आपको बता थे हैं कि एक एक zero का फरक होता है दस-दस का फरक होता है तो आप यहाँ से नीचे जाओगे यहाँ एक zero, दो zero, तीन zero तीन zero यानि एक हजार, one thousand अब one thousand का problem है कि one thousand का multiply करें या divide करें तो देखो, यह kilometer है और यह meter है unit जो है, वो हो रही है कम तो unit अगर कम हो रही है तो यह बढ़ना चाहिए तो यह one में one thousand का multiply होगा one thousand meter आ जाएगा ठीक है, ध्यान रखना यह जो unit है अगर unit, छोटी unit हो जाएगी तो यह number बढ़ेगा ठीक है, मैं आपको यह कई बार समझा रहा हूँ उसका reason यह है कि इनका product multiply सेम रहना चाहिए भई अगर आप दोनों को बढ़ा दोगे तो सेम कैसे रहेगा तो जब हम इसे बढ़ाते हैं तो इसे कम करना पड़ता है लेकिन यहाँ पर इसको कम किया भई किलो मेटर को मेटर कर दिया है छोटा बना दिया है तो इसको बढ़ाना पड़ेगा अब उसके बाद अगर मैं यह कहूँ कि एक मीटर में इनका symbol जो होता है शौट में इस तरह से होता है यह किलो मेटर है यह मीटर है यह सेंटी मीटर है और यह मिली मीटर है तो एक अगर मैं बात करूँ एक मीटर की तो एक मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं तो देखो यह मीटर यह है और सेंटी यह है तो आप कहा जा रहे हो आप दो प्लेस नीचे जा रहे हो ठीक है यानि दो जिरो का डिफ तो यूनिट हमने कम की तो ये बढ़ाना पड़ेगा बढ़ाने का मतलब multiply तो ये 100 आ गया यहीं पर अगर मैं उल्टा करूं मैं यह कहूं कि one millimeter इसमें कितने मीटर होते हैं एक millimeter में कितने मीटर होते हैं तो देखो millimeter जो है वो छोटा होता है में मीटर बढ़ा होता है तो मैंने unit के साथ क्या क्या है unit को मैंने बढ़ा कर दिया है तो यह number मुझे छोटा करना है तो यानि मुझे का हमें divide करना पड़ेगा I hope आपको समझ आ रहा होगा अगर मैं यह कहूं कि एक decimeter में कितने millimeter होते हैं अगर यह question आपके पास आ जाए बिल्कुल आ सकता है question कभी भी इस तरह से decimeter में लंबाई दी हो और आपको millimeter में convert करना पड़ जाए किसी वज़े से तो कैसे होगा देखो dec यह है और milli यह है तो इसमें 20 का फरक आएगा यानि 100 का अब 100 का multiply करें या डिवाइड कर देखो dec बड़ा होता है milli छोटा होता है unit छोटे कर रहे हैं तो number बड़ा होना चाहिए तो यानि 100 millimeter हो गया है इतना समझ आ गया आपको अब आपको यह भी समझ आ गया होगा किसका multiply करना है किसका divide करना है ठीक है मैं कुछ आपको shortcuts बताते रहा हूं shortcuts in the sense जो आपको बिल्कुल याद रखने एक दो मुझ जबानी एक तो है कि एक kilometer जो होता है 1000 millimeter and one centimeter होता है 10 millimeter यह बहुत common है यह सबसे ज़्यादा common है और यह आपको मुझ जबानी याद रखनी है ठीक है तो अगर हमारे पास से मालो कि 4.5 kilometer कोई है उसको meter में convert करना है तो आप आराम से 1000 का multiply करो यह meter में convert कर दो तो यह shortcut से में पता होने चाहिए उसके बाद अगर इनको उल्टा करें यानि अगर मेरे पास से 1 millimeter और इसको convert करना है मुझे centimeter में तो इतना मुझे पता है कि 1 centimeter में 10 millimeter होता है अब देखो अगर आप यहाँ पे इस आवस्ता में आप कंफ्यूस हो जाएं कि यार multiply करें या divide करें तो देखो यूनिट जो है millimeter से centi बन रही है यानि बड़ी बन रही है तो यह छोटा करना पड़ेगा तो one divide करना पड़ेगा वन अपन 10 हो जाएगा तो अगर मैं कहों one millimeter में कितने meter होते हैं या one की जगा कुछ number ले लेते हैं ठीक है न यहाँ पे four millimeter में कितने meter होते हैं तो इतना आप जानते हो कि one meter में one thousand millimeter होते हैं तो thousand का हिसाब है या यह आपको idea है mind में अब divide करना है multiply करना है तो देखो unit जो है यहाँ पे बड़ी हुई है millimeter से meter बना है तो यह छो in case आप kilogram के साथ करेंगे जहाँ जहाँ आपने M मैंने M लिखा है वहाँ M हटाओ और G लगा दो तो सब same है बिल्कुल hundred percent बाकी same है ठीक है इसके लावा तो अगर मैं कहूँ one kilogram में कितने gram होते हैं one kilogram में 1000 gram होते हैं और यह सारे gram में हो जाएगा ओके अब मैं आपको finally time की units बता जेता हूँ क्योंकि time की unit में भी बच्चे students confused रहते हैं तो time देखो time में यह है कि एक hour में एक घंटे में होते हैं 60 minute एक minute में होते हैं 60 seconds और अगर मैं सीधे hour से second की बात करें तो वो 3600 seconds हो जाता है ठीक है ओके अगर हमारे पास है 4.5 minute और इसको convert करना है hour में तो क्या होगा तो अब आप यह देखो यह है minute और यह है hour जो unit है वो यहाँ पे छोटी है यह unit बड़ी है यह unit तो बढ़ रही है तो यह जो number है यह होना चाहिए छोटा यानि divide और 60 का divide हो जागा क्योंकि one hour में 60 minute होते हैं देखो I know कि इतना मुश्किल है नहीं है लेकिन कुछ students को इतने confusion कुछ students पढ़ने में intelligent हैं उनको काफी चीज़े पता है intelligent in the sense कि उन्हें काफी कुछ कर लेते लेकिन sometimes confused हो जाते हैं तो उसके लिए यह बहुत सही तरीका है यह चीज़ समझने का और आप साथ में यह भी समझ गए कि हम divide ही क्यों करते हैं multiply ही क्यों करते हैं तो I hope आपको यह सब समझ आ गया होगा अगर जैसे हमारे पास है 400 minute और इसको आपने convert करना है second में तो आप जा होना चीज़ ज्यादा तो यह हो जाएगा 400 into 60 समझगा ना तो एक चीज़ unit अगर छोटी होगी तो यह चीज़ बड़ी हो जाएगी यानि multiply और unit अगर बड़ी होगी तो यह चीज़ कम हो जाएगी यानि divide okay well तो I hope मुझे ऐसा लगता है कि मैंने काफी कुछ और लगबग सारा यह cover कर दिया है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो अपना feedback comment box में देना कि सार हमें वीडियो अच्छा लगा है कैसा लगा okay and subscribe करें चैनल को और भी amazing videos पाने के लिए